जी बिल्कुल, Rushil Decor जो है फोकस में रहने वाला और हमारी जो है डीलर्स के साथ बातचीत हुई है और यहाँ पता चला है कि HNI counters में जो है बाइंग देखनी शुरू हो गई है। आज पहला दिन है जहाँ पे वॉल्यूम्स में अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली Rushil Decor की। और याद रखिए जो FY24 का रेवेन्यू का एक्सपेक्टेशंस है वो लगभग 1000 करोड़ टच कर सकता है और अगले 3 साल में ये 3000 करोड़ हो सकता है। स्ट्रीट का मानना है कि जो एक्सपोर्ट्स पे फोकस जो कंपनी कर रही है अगले 3 साल में जो है 500 करोड़ तक का ये आंकड़ा देखने मिल सकता है। और हमने चैनल चेक्स किया और वहाँ पे पता चला कि जो अहमदाबाद की प्लांट है वहाँ पे उनकी जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है उसमें बढ़ोतरी देखने मिल सकती है और ये फोकस सिर्फ एक्सपोर्ट्स में रहेगा। रिसेंटली कंपनी को 3 स्टार रेटिंग भी मिली है एज एन एक्सपोर्ट हाउस, यानी कि 250 करोड़ से ज़्यादा का जो टर्नओवर उनका देखने मिला है एक्सपोर्ट्स में बाय डेफिनेशन। और इम्पॉर्टेंटली अगर बात करें जो नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स है, जो HNI investors है, वो लगभग 14% स्टेक जो है होल्ड करते हैं। अगर स्टॉक के बारे में बात करें तो अक्टूबर से लेके अभी तक पिछले 4 महीने में स्टॉक लार्जली फ्लैटिश रहा है, पर वॉलेटिलिटी आई है और करेक्शन देखने मिला है। हालांकि आज ट्रेडिंग के सेशन में जो है बाइंग देखने मिली है HNI category में।
ठीक है, <clears throat> 1000 crore रुपए के आसपास का मार्केट कैप है इस कंपनी का और इस पे जो खबर है उसमें शरद ने अच्छे से आपको बता दी कि इनका एक्सपोर्ट फ्रंट पड़ेगा अगले 3 साल में। ये कंपनी जितना इस समय सेल्स दिखा रही है करीब 850 करोड़ रुपए का, ये करीब इसको 3000 करोड़ करना चाहती है अगले 3 साल में और इस फाइनेंशियल ईयर में करीब 1000 करोड़ की सेल्स कर देगा। 150 करोड़ रुपए की सेल्स बढ़ाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये सारे नंबर हमको एक सोर्स बेस्ड इंफॉर्मेशन जिसे हम कहते हैं ना वो आते हैं, इसलिए हम एक आपको स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर में दे रहे हैं, अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछ के ही आप इसमें काम कीजिएगा। Rushil Decor के अंदर इसके 25 तारीख को नंबर्स हैं, आज है 24 तारीख, कल इसके आएंगे नतीजे, तो ठीक नंबर से पहले इंफॉर्मेशन हमारे हाथ लगी है ये, इसलिए हम आपके सामने साझा कर रहे हैं। बट आप देख समझ के इसके अंदर काम कीजिएगा। 4% ऊपर है। टेक्निकली सेटअप तो हमको ठीक लग रहा है, मैंने खुद से इसके चार्ट देखे, लेकिन फिर भी मैं सुदीप से एक बार पता करूंगा। सुदीप, आपको इसके चार्ट ठीक लग रहे हैं? अगर नंबर ठीक रहे तो 400 का हो जाएगा ये शेयर?
डिम्पी जी, यदि हम इसका चार्ट देखें तो एक्चुअली स्टॉक ने एक बहुत टाइट रेंज में स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है पिछले 2.5-3 महीने से। इनफैक्ट अक्टूबर नवंबर के महीने से अगर यदि हम देखें तो 350 से लेके 395 के बीच में ही इसका एक ट्रेडिंग बैंड रहा है और हर बार जब जब ये 350 360 के करीब आता है वहीं से एक स्ट्रॉन्ग पुश मिल जाता है। तो मुझे लग रहा है फिलहाल जो हिसाब से मोमेंटम बना हुआ है डेली और वीकली चार्ट पे भी हम कंसोलिडेशन में से एक ये देख रहे हैं कि लोअर एंड से सपोर्ट जोन बन रहा है, तो अगर नतीजे ठीक रहे तो मुझे लग रहा है एक अच्छा मोमेंटम ये स्टॉक में बनता हुआ नजर आ सकता है हमें। इसमें अगर यदि कोई बाय भी करता है तो एक स्टॉप लॉस लेके चलना चाहिए जो कि 350 355 है, जो एक lower end of the support zone है, because result है तो थोड़ा वॉलेटिलिटी रहेगा, इसलिए थोड़ा स्टॉप लॉस डीप है। तो अगर कोई पोजीशन लेता है ये डिस्कशन के बेसिस पे तो मुझे लग रहा है क्वांटिटी थोड़ा मैनेज करके चले और रिस्क थोड़ा रिजल्ट के पर्सपेक्टिव से सोच के चले।
सच है कि रिजल्ट्स होते हैं तो साथ में वॉलेटिलिटी भी आती है रिजल्ट्स के, इसलिए थोड़ा वॉल्यूम कम रखें। शेयर में 2.55 का एक बेस बना हुआ है। खबर आपके सामने रुशिल डेकोर के बता दी है शरद ने। जो भी फैसला लेना अपने वित्तीय सलाहकारों से पूछ के या फिर इस सेगमेंट को ध्यान में रखते हुए कि ये सिर्फ न्यूज़ बेस्ड होता है, जो सोर्स बेस्ड हमको मिल रहा होता है, इसको हम स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी चलाते हैं। आप भी इस चीज़ को अपने मद्देनज़र रखिएगा। खैर 4.5% ये शेयर ऊपर भी।